शिवं शिवम्। जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमद्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिव शिवं शिवम्।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पर स्वागत है। और हम आपको ये बताएंगे कि हमारी पृथ्वी पर ऐसा कौन सा खतरा मंडरा रहा है जो पूरे पृथ्वी को तबाह कर सकता है, पूरे धरती को तबाह कर सकता है। और यह मैं नहीं कह रहा हूं, और ये रिसर्च कह रहा है, ये नासा कह रहा है। देखिए, नासा को अंतरिक्ष से आकर पृथ्वी से टकराने वाली ग्रहों पर नजर रखने के लिए जाना जाता है। नासा की एक खास टीम ऐसे ग्रहों पर खास नजर रखती है। हाल ही में नासा के वैज्ञानिकों ने ग्रहों के एक झुंड को देखा जो तेजी से पृथ्वी की ओर बढ़ रहा है। वैज्ञानिकों का मानना है, कहना है कि ग्रहों का यह झुंड पृथ्वी की ओर बहुत तेजी से बढ़ रहा है और कुछ समय में पृथ्वी से टकराएगा, ऐसा नासा का कहना है। वैज्ञानिकों ने यह भी उम्मीदें जताई हैं कि ग्रहों का यह झुंड बहुत ही ज़्यादा स्पीड में बढ़ रहा है और पृथ्वी की कक्षा में प्रवेश भी कर सकता है, पर यह पूरी तरह से भी कंफर्म नहीं हुआ है। देखिए, अंतरिक्ष में हजारों की संख्या में ऐसे एस्टेरॉइड्स मौजूद हैं जो धरती से टकरा जाए तो भारी तबाही ला सकते हैं। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने 2000 क्यू डब्ल्यू सेवन नाम के एक ऐसे एस्टेरॉयड का पता लगाया है जो धरती के लिए मुसीबत बन सकता है। नासा के अनुसार दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा की ऊंचाई के बराबर का एस्टेरॉयड तेज गति से पृथ्वी की तरफ बढ़ रहा है। माना जा रहा है कि अगर यह पृथ्वी से टकराएगा तो पूरी दुनिया में भारी तबाही आ सकती है। नासा के मुताबिक यह एस्टेरॉयड 23,100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से धरती की तरफ बढ़ रहा है। अभी तक तो वो हमसे काफी दूर है और उस रिपोर्ट के अनुसार ये 14 सितंबर को लगभग 5.3 मिलियन किलोमीटर की दूरी से धरती के पास से गुजरेगा। ये 5.3 मिलियन किलोमीटर भी धरती के नज़दीक ही माना जाता है और अविश्वसनीय रूप से इसका जो आकार है, इसका जो आकार है वो 1250 फुट है, इतना बड़ा है ये। भले ही इसे पृथ्वी के निकट माना जा रहा है, लेकिन ये अभी भी काफी दूरी से गुजरेगा।
2000 क्यू डब्ल्यू सेवन पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी से लगभग तेरह दशमलव सत्तासी गुना अधिक दूरी से गुजरेगा और वैज्ञानिकों ने इसे अटेन श्रेणी में रखा है, जिसका अर्थ है यह धरती के नजदीक से गुजरने वाला एस्ट्रॉयड है। और भी समय-समय पर ऐसे एस्ट्रॉयड्स देखे जाते हैं। नासा ने बेन नेविस बेन नेविस के आधे आकार के एक छोटे पिंड को पृथ्वी की ओर भी बढ़ते देखा है। बेन नेविस, मैं संक्षिप्त में बता दूं कि ब्रिटिश द्वीप का सबसे बड़ा पर्वत है और इसकी ऊंचाई करीब 1344 मीटर तक है। यहां पर आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि पृथ्वी की ओर हर क्षण बढ़ता हुआ एक छोटा उल्का पिंड पृथ्वी के लिए कितना बड़ा खतरा है। वैज्ञानिकों का मानना है कि यह उल्का पृथ्वी की ओर 18,000 मील प्रति घंटा के हिसाब से आ रही है। इसका यह तीव्र गति पृथ्वी से एक झटके में जीवन का नामो निशान मिटा देगी। और नासा ने इस उल्का पिंड का नाम 4813942006 SF6 दिया है और वैज्ञानिकों का मानना है कि अब पृथ्वी से टकरा सकता है। तारीख भी उन्होंने बताया है, जो कि मैं यहाँ डिस्क्लोज नहीं करना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी कॉन्फिडेंशियल रहता है, क्योंकि एक्चुअली में टकरा सकता है और ये टकराएगा ही, ये कंफर्म नहीं है, पर उस दिन ये पृथ्वी के नज़दीक से गुजरेगा, पहुंचेगा और ये हमारी पृथ्वी के लिए एक बहुत बड़ा संकट माना जाता है। वैसे तो साल में कई बार ऐसे मौके आते हैं जब एक उल्का पिंड या छोटे पत्थर पृथ्वी से टकराते रहते हैं, परंतु अब इस बार पत्थर में कुछ खास बात है। तो क्या खास बात है वो मैं आपको बता देता हूं। वैज्ञानिकों ने इस उल्का को अपोलो श्रेणी के अंदर रखा है। अपोलो श्रेणी उल्का पिंडों की वह श्रेणी होता है जो कि पृथ्वी के लिए काफी ज्यादा घातक साबित होता है और इसका आकार 650 मीटर तक है और इसकी गति करने की दिशा पृथ्वी से होकर ही गुजरती है। तो ऐसे में कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि समय खराब होने के चलते यह आसानी से पृथ्वी के दो टुकड़े कर सकता है। तो ये भी अभी तक कंफर्म नहीं हुआ कि ये टकराएगा ही, क्योंकि एक चीज तो मैं बता दूं, विज्ञान तो अपनी जगह पर है, इसमें कोई दो राय नहीं है, पर एक ऑलमाइटी है जहां पे कोई विज्ञान काम नहीं करता है। आमतौर पर 35 मीटर या इससे अधिक बड़ा उल्का पिंड पूरे एक शहर को आसानी से पल भर में तबाह कर सकता है।
तो अगर 650 मीटर का उल्का पिंड पृथ्वी से टकराएगा तो शायद पल भर के अंदर एक देश को पृथ्वी के नक्शे से मिटा सकता है और इसका प्रभाव पूरे विश्व में देखा जा सकता है। पर उम्मीद हमेशा रहती है, अच्छे की उम्मीद रहती है। एक टोरिनो स्केल होता है। टोरिनो स्केल के अंदर इस छोटे तारे को अभी तक पृथ्वी के लिए उस तरीके का खतरा नहीं माना गया है और इस स्केल में शून्य से लेकर दस तक के अंक होते हैं और पृथ्वी के नजदीक आने वाले हर एक खगोलीय पिंड के टकराने के खतरे को बताते हैं। तो अगर स्केल के अंदर किसी भी खगोलीय पिंड का अंक दस हो गया तो जीवन का अंत सुनिश्चित हो जाता है पृथ्वी पर से। आपको बता दें कि अगर कोई एस्ट्रॉयड 149.6 मिलियन किलोमीटर के भीतर से गुजरता है तो उसे धरती के निकट माना जाता है। लेकिन एस्ट्रॉयड 2000 QW7 5.3 million kilometre की दूरी से गुजरेगा। तो ऐसे में नासा ने चेतावनी जारी की है। आखिरी बार साल 1 सितंबर 2000 को यह पृथ्वी के पास देखा गया था। इसके बाद यह एस्ट्रॉयड अगली बार 19 अक्टूबर 2038 में धरती के पास से गुजरेगा। आपको याद होगा कि 2013 में चेलियाबिंस्क से टकराया था एक एस्ट्रॉयड। साल 2013 में चेलियाबिंस्क में एक छोटा सा पिंड टकराया था, जिसकी वजह से छियासठ फीट गहरा गड्ढा हो गया था। और यह टक्कर दक्षिण यूराल क्षेत्र में हुई थी, जिसके कारण करीब 1500 लोग घायल हो गए थे और संपत्ति को काफी नुकसान पहुँचा था। यह इतनी तेजी घटना थी जिसे लोग समझ ही नहीं पाए थे। हमारे सौर मंडल में मंगल और बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें छोटे बड़े हजारों खगोलीय पिंड मौजूद हैं, जिन्हें एस्ट्रॉयड के नाम से जाना जाता है। इनमें एक खगोलीय पिंड तो 950 किलोमीटर के व्यास का भी है। एस्ट्रॉयड सूर्य की परिक्रमा करते हैं। हमारे सौरमंडल में करीब एक लाख एस्ट्रॉयड मौजूद हैं जो अलग-अलग आकार के हैं। नासा ऐसे सभी स्पेस चट्टानों पर नजर रखता है जिससे जब वो पृथ्वी से टकराए तो उससे क्या दुष्प्रभाव होने वाला है इसके बारे में पता चल जाए। इस बारे में एक और एजेंसी नजर रखती है, उसका नाम है प्लेनेटरी डॉट ओ आर जी। इस संस्था की ओर से जारी 2018 की एक रिपोर्ट के अनुसार पृथ्वी के पास 18,000 से अधिक एन ई ओ हैं।
अट्ठारह हज़ार। इनमें से कुछ संभावित रूप से बहुत खतरनाक होते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये हमारे पृथ्वी को समाप्त कर सकती है और यही विनाश का कारण भी बन सकती है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट दीजिए और हम चाहेंगे कि ऐसे जो ज्ञानवर्धक वीडियोस हैं उन वीडियो को आप शेयर कीजिए ताकि ये जो नॉलेज है ये हमारे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर तक पहुँचे, क्योंकि ये जो बेसिक नॉलेज है ये हर किसी के पास होना चाहिए जो हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि बहुत लोगों को नहीं पता रहता है। तो हम चाहेंगे कि आप हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए। धन्यवाद।